हाय, मैं Pooja, welcome back to my channel Sunshine Pooja. कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ NO makeup look. ऐसा मेकअप जो लगे ही ना कि आपने मेकअप किया है। हम कभी ऐसी जगह जाते हैं जहाँ पे हम हैवी मेकअप करके नहीं जा सकते हैं। अगर आप कॉलेज गोइंग हो और आपको मेकअप पसंद है तो आप ये मेकअप कॉलेज में भी करके जा सकती हो। अगर आप टीचर हो, टीचर भी इतना हैवी मेकअप करके कॉलेज स्कूल नहीं जा सकती हैं तो ये मेकअप आप कर सकते हो। अगर आप housewife हो तो आप दिन भर ये मेकअप कैरी कर सकते हो। आपके घर कोई आ रहा है, कोई गेस्ट आ रहे हैं, आप हैवी मेकअप नहीं कर सकते हो तो ये मेकअप आप कर सकते हो, या अपनी खुशी के लिए भी ये मेकअप आप कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट करिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। लाइक करना भूल जाते हो तो लाइक कर लीजिएगा। तो सबसे पहले मैंने अपने फेस पे मिस्ट लगा लिया है, टोनर लगा लिया है और एक प्लम का मॉइस्चराइजर लगा लिया है। मैं कोई भी प्राइमर नहीं लगाऊंगी क्योंकि मैंने मॉइस्चराइजर लगा लिया। अगर आप मॉइस्चराइजर नहीं लगाना चाहते हो तो प्राइमर लगा लेना। अगर आप बाहर जा रहे हैं तो इन दोनों को छोड़ देना और सनस्क्रीन लगा लेना। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ ये मेकअप करना कैसे है।
तो चेहरा हो गया है मेकअप करने को तैयार। सबसे पहले मैं एक बेस लूँगी। आप बेस नहीं लेना चाहते हो तो बीबी क्रीम ले सकते हो, सीसी क्रीम ले सकते हो या Foundation ले सकते हो, लेकिन उसकी क्वांटिटी ज़रा सी लेना, बस एक लेयर के लिए लेना है हमको ये। मैंने यहाँ पे बेस थोड़ा ज़्यादा ले लिया है तो आप हल्का ही लेना और इसको अच्छे से अपने फेस पे लगा लेना है। अब यहाँ ये मैंने अच्छे से अप्लाई कर लिया है, गर्दन पे भी अच्छे से अप्लाई कर लिया है। तो बेस के बाद हम स्टार्ट करेंगे अपना आई मेकअप। और मैंने यहाँ ब्राउन आई शेडो लिया है, आप कोई भी न्यूड आई शेडो ले सकते हो जो ज़्यादा हैवी ना लगे। और इसको एक ही आई शेडो हमें लेना है, उसे पूरी आईज़ कवर करनी है, आई लीड तक के ही हमको रखना है, ऊपर नहीं जाना है। और इसको अच्छे से इसमें हमें मिक्स कर लेना है ताकि थोड़ा भी पैची ना लगे, कुछ अलग सा लुक ना आए। और हल्का सा फिर हमें इस पर लगा लेना है आई शेडो गोल्डन कलर का या हाइलाइटर, ताकि हल्का सिमरी लुक भी आए। अगर आप नहीं लगाना चाहते तो ना लगाओ। और इसको अच्छे से इसमें मिक्स कर लीजिए जैसे मैंने किया है। इसी तरह से आपको दोनों आँखों में लगा लेना है। इसके बाद हमें अपनी आईब्रो फिल कर लेनी है। मैंने थोड़ा नेचुरल लुक रखने की कोशिश की है, इसलिए मैं हल्का ब्राउन शेड ले रही हूँ। अगर आपके पास ब्राउन पेंसिल है तो आप उससे भी फिल कर सकते हो या ब्लैक से भी कर सकते हो, लेकिन ज़्यादा हैवी मत करना, नेचुरल रखना। अब मैं कॉम्पैक्ट पूरे फेस पे अप्लाई कर लूँगी, नेक पे अप्लाई कर लूँगी और जो आई शेडो का इधर उधर गिर जाता है उसको भी हटा लूँगी। कॉम्पैक्ट की जगह पे आप फेस पाउडर ले सकते हो, बट मैं ये कहूँगी कि कॉम्पैक्ट लोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। गर्मियों का मौसम है तो पसीने से जो फेस पाउडर होता है वो निकल जाता है, बट कॉम्पैक्ट ज़्यादा देर तक के हमारे चेहरे पे टिका रहता है। कॉम्पैक्ट के बाद मैं हल्का सा लूँगी ब्लशर और उसको अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी अपनी चीक पे, ताकि एक नेचुरल सा लुक आए। मैंने पिंक ब्लशर लिया है, आप न्यूड भी ले सकते हो, ब्राउन भी ले सकते हो या दो सेट मिक्स कर सकते हो। दोनों तरफ मैं अच्छे से इसको अप्लाई कर लूँगी और थोड़ा सा सिमरी लुक देने को मैं गोल्डन हाइलाइटर भी इसमें ऐड कर दूँगी।
और चिन पे, फोरहेड पे भी हल्का हल्का मैं अप्लाई कर लूँगी। इसके बाद मैंने यहाँ कलर बार का आईलाइनर लिया है तो इसको अप्लाई कर लूँगी। सॉरी, मैं और प्रोडक्ट का नाम बताना भूल गई हूँ, तो बाद में जब मैं कभी कोई मेकअप ट्यूटोरियल करूँगी तो मैं प्रोडक्ट के नाम अच्छे से आप लोगों को बताऊँगी। तो हमें आईलाइनर भी ना पतला लगाना है, ज़्यादा हैवी नहीं लगाना, क्योंकि हमको नेचुरल लुक रखना है। अगर आप आईलाइनर नहीं लगाना चाहते हो तो केवल मस्कारा भी लगाओगे ना तब भी काफ़ी खूबसूरत आपकी आई लगती है। बट मेरी जो आईलैशेज है ना वो इतने हैवी नहीं है, इसलिए मैं आईलाइनर लगाती हूँ। आईलाइनर के बाद आपको मस्कारा लगा लेना, नीचे ऊपर दोनों। काजल भी लगा सकते हो, और अगर ब्राउन कलर का लगाओगे काजल तो वो ज़्यादा नेचुरल लगेगा। मैं यहाँ काजल का यूज नहीं कर रही हूँ, मैं मस्कारा ही लगा रही हूँ। और मस्कारा की आप एक दो कोटिंग नहीं, तीन चार कोटिंग करोगे ना तो जो आपकी आँख है ना वो थोड़ी हैवी लगेंगी और खूबसूरत लगेंगी। इसके बाद मैं मेबलिन की लिप कलर यूज कर रही हूँ, पिंक शेड। मुझे लग रहा था मुझे यहाँ पे न्यूड कलर यूज करना चाहिए था, बट मैंने पिंक यूज कर लिया। तो अगर आपके पास कोई अच्छा सा न्यूड कलर होगा या ब्राउन, कॉफ़ी ऐसे टाइप के कलर होंगे तो आप इस पर लगाओगे तो वो ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। तो ये है मेबलिन का, मैंने इसका रिव्यू किया है तो आप वहाँ जाके चेक कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं लिंक आपको दे दूँगी। और ये मैं लगा ले रही हूँ बिंदी। पाँच मिनट में ये मेकअप कंप्लीट हो जाता है और ये मेकअप मेरा कंप्लीट हो गया। आप बताइएगा कि ये मेकअप कैसा लग रहा है। बिल्कुल भी हैवी नहीं लगता है, एक नेचुरल लुक देता है। बहुत प्यारे आप लगोगे अगर ये मेकअप करोगे। देखना, पिक देख लेना, दोनों पिक में कितना अंतर है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट करिएगा। कोई क्वेश्चन होगा तो कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा। बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में।